नमस्कार दोस्तों मैं गोविन विश्वास आप सभी का इस चैनल पर स्वागत करता हूँ आज हमारे साथ उपस्तित हैं बढ़ोदा से अरुणांशु चोत्री जी आईए उनसे वाद करते हैं अरुणांशु दा आपका बहुत-बहुत स्वागत है थैंक यू इस चैनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें अरुणांशु दा आपका जन्म कहां हुआ आपकी प्रारंभिक शिक्षा कहां हुई आप कहां पले बढ़े इस विशह में हमारे दर्शकों से कुछ साच्छा कीजिए मेरा जन्म पस्टी मंगाल के हुगली डिस्टिक में बादा मेरे फैरेंट्स के ट्रांस्वररबल जॉब होने की चलते मैं इंडिया के विभिन शहरों और स्टेट में घुमा और जब मैंने 12 कंप्लेट किया उस समय मैं बुकारो सिल सीटी में था बुकारो से मैंने मेडिकल का एजुकेशन आगे बढ़ाने के लिए मैं पटना गया वहाँ कुछ आर्टिस्ट दोस्तों के साथ मुझे आर्ट में इतना इंट्रेस हुआ कि मैं पटना फाइन आट्स में अड्मिशन ले लिया और भाद में तीन साल भी जाने के बाद मैंने फिर से सोचा कि अब मुझे साथ किसी और कॉल्व में जाना चाहिए तो मैंने शांतिनीकतिन और बरोडा फाइनाट्स में ट्राइ किया और दोनों जगे अड्मिशन में मिलने के बाद मुझे लगा कि बरोडा में लिए बहतर होगा और फिर मैं बरोडा आ गया जी दआ आपके काम के पीछे के कॉंसिप्ट के बारे में आज कुछ दर्शकों से आउगत कराएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा काम का सब्चिक्ट जो है और हो तो एक्शली मेरा सरोंडिंग मेरा मेरा थार्ट मेरा इंट्रेस्ट या कुछ मेरा अवेर्नेस पॉलिटिकल सिच्वेशन को ले किये या मेरा कुछ आइडियलिस्टिक टाइप थिंकिंग किसी छेत्रे के तरफ जिसके उपर मैं करता हूँ लेकिन उसके दूसरे तरफ मेरा हमेशा से थिंकिंग यह रहा है कि जो सब्जेक्ट मैं लूँ वो अनलिमिटेड हो कोई भी चीज एक्शूली इसमें आके मर्ज हो जाए और हर एक चीज को मैं सामिल कर सब्कूँ लेकिन उसमें मेरा फुद का थौट मेरा लैंगवेज मेरा मेरा ब्रस ट्रोक अगर सही अर्थों में का जाए तो सब कुछ मिलके वो अपना हो जाए यही मेरा एक्शूली सोच ह एक काम शुरू करने से पहले आपकी बेसिक आइडियाज कैसे डेवलप होते हैं? जीता हूँ, जीता हूँ, जिसको फील करता हूँ, शोर्स वही है, तो इसको लेके ही मैं अपना विचार रखता हूँ और हर एक वर्क में अच्छली पेंटिंग के साथ साथ thought तो काफी होता लेगिन वो मैं जाता नहीं चाहता हूँ, वो मेरा खुद का experience है, खुद का जो वीचार है वो मैं अपने painting में ट्रिकट करता हूँ जी दादा, आर्ट फिल्ड में आने के पीछे आपको प्रभावित किस ने किया, इस विशे में कुछ बताईए मेरे family में mother and father दोनों साइड से बहुत सारे आर्टिस्ट पेंटर और music के छेतर में भी बहुत सारे आर्टिस्ट उगए हैं मेरी mother actually शांतनी के दिन से उन्होंने MA किया था और उन्होंने BFA किया था लखनों से 62 के आसपस वो फाइन अट्स कंप्लेट किया शांधिय के दिन से तो आपको शाइद लगता हुगा कि मुझे इंस्पिरेशन साइद मुझे मेरे मदर से मिलाओ वो तो मिला था लेकिन मुझे लगता है कि मेरी दादी जो एजुकेटेड नहीं थी लेकिन वो जब मैं छोटा थ तो विभेन तरह का खिलोना या आटा से कुछ ट्वाई बनाती थी जैसे मैं बहुत बहुत एक्टे इंस्पाइर होता था और आज मैं सोचता हूँ कि मेरे अंदर ये आर्ट आया कहां से या इतना इंट्रेस कैसे पैता हुगा तब मुझे जाकर लगता है कि शाद ये सोर् आर्ट एक्शली सिखाने से ऐसे नहीं सिख सकते लेकिन जो हम बच्पन में आसपास देखते हैं जो हमारा वातावरन होता है वही हमको इंस्पाइर करता है तो यही हुआ मेरे साथ है जी चाइल्ड हुड मेमोरीज को आप कितना अपने काम में देख पाते हैं क्या कुछ इ करते हैं वहां चले आता था उनको परिशान करता था उनके मिट्टी से और इससे तो वह आज भी मुझे आज मुझे सोचता हूं कि वह एक्सपरियेंस ग्रेट था कुछ ऐसे ही चीज गाउं में चले जाना या फिर बहुत सिंपल मिट्टी के पीच में खेलना हर एक पूज में कुछ ना कुछ तो मैं बनाता ही था तो यह सब याद से मुझे अज लगता है कि शायद आर्ट का सुर्वा वहीं से हुआ था एक काम के पीछे व्यक्तिगत प्रभाव कितना काम करता है किस प्रकार आप उसको अपने काम में ढाल लेते हैं इस विश्य में कुछ बोलिये मेरे लाइफ के अलग-अलग पड़ाओं पर या फेस जो बोल सकते हैं इसमें अलग-अलग सोर्स आया आप समझ सकते हैं अगर मेरे घर पर मेरे बेटे का जनम हो रहा है और उसके बार घर का अलग-अट्मस्पेर होता है कुछ अलग तरह का बस फील होता है तो वो मेरे पैंटिंग में जल चल अबने लगा सेकेंड टाइम कुछ और और भी कुछ महत्त पून कुछ हुआ जो बरेसरानी में चल रहा है तो वो जाने अन-जाने में मेरे वड़ पर आता ही था तो और सोशली जो भी मैं प्रेंटिंग को पने में डालता हूँ लेकिन अपने घर के आसपास का सराम्लिंग जिससे मेर करूंगा वह आसपास का ही होता था जी दादा क्या आप स्कुल समय से ही एक चित्रकार बनना च एक competition के नजर से देखने के लाब और ज्यादा कुछ सोचा नहीं था कुछ competition होते थे उसके कुछ पहले कुछ practice करना और फिर फ्राइज लेके आना यही art था उसे ज्यादा मैंने कभी सोचा नहीं वो तो बहुत बाद में मुझे पता चला जी जैसा आपने कहा था आपकी माता जी जित्रकार थी तो उनसे आपने क्या क्या सीखा मदर मेरी शांते जजन से और लखनों से किया था तो उस समय वो बेंगॉल स्कूल का फेस था उनके टीचर्स एक्टुली नंदलाल बोस राम किंकर ये लोग थे बीनों तो यारी मुखरजी पर उस समय काफी एज हो चुका था लेकिन वो थे तो उनके वर्क में एक्शुली वास टेक्निक का और जो एशियन आर्ट का काफी प्रवाव था तो मदर का काम बहुत कुछ उस तरह सही था तो मैंने स्कूल के दिनों में मदर से वास टेक्निक का ये सब सीखा था तो उसमें क्या होता है कि पेंट करके उपर से वास करना होता है कलर के थूँ तो एक बहुत फॉगी एफेक्ट एक लेयर जैसा फील होता था तो मैंने यह सब किया था तो आज अगर मेरे काम में एक पेंटिंग वे लेयर्स दिखता है जी बहुत अच्छी बात कही लेयर्स के माध्यम से हम अपने एक एक फेज को व्यक्त कर पाते हैं यह एक कला का विशय का अभिन्य अंग भी होता है लेयर बाई लेयर जिससे समय का एक अनुपात हमारे कामों में दिखता है क्या उस समय का प्रभाव आज भी आपके कामों में दिखता है उन दिनों के किये वे कामों का प्रभाव आज भी हमारे काम में दिखता है मैं अपने वर्क पे जैसे थिंकिंग एक के बाद एक आते रहता है आज मैं कुछ सोच रहा हूँ कल साथ मुझे उसके उपर से कुछ और करने का मोन हूँ तो मेरा सोचना यह है कि अगर आज मैंने कुछ मेरे वर्क पे कुछ किया और कल उसको टोटली चेंज करके एक अलग लेयर लगाता हूँ या उसके उपर से कुछ और एक लेयर आता है तो वो सामने वाले पर्सन को नहीं दिखता हो तो वो फील कर सकता अगर अगर अचली वो आर्ट से या आटिस से उतना नजदीगी है तो और मेरे लिए अचली सोचने ही है कि आर्टिस्ट खुद को समझ सकता है कि उसने कितना स्ट्रगल किया है और यह जो स्ट्रगल है कुछ आचीब करने का बार बार पनना बिगड़ना यह हमारा इंजाइमेंट है और इसी स्ट्रगल को हम अच्छे वेसे फील करते हैं जी दादा कलाकार के जीवन में कठिनाईया तो शुरू से ही आती हैं हम देखते हैं बहुत सारे आर्टिस्ट को बार में हमने पढ़ा भी है और एक जैसे जो भी नए स्टुडेंट्स हैं और जो नए कलाकार अभी कॉलेज से पास आउट होके निकले रहे हैं उनके लिए आप क्या बोलना चाहेंगे स्टुडेंट्स के लिए और आने वाले नए कलाकारों के लिए मेरा साला तो बहुत छोटा सा है कि अपने पर विस्वास रखिए और पूरा समय दीजिए आपके आपके जो लंबे समय का स्ट्रगल होगा उसका आपको रेजलत सही मिलेगा और आप इस लाइन में है जो कि एक तरह से रिसर्च जैसे ही है आपको पार्ट में विस्वास है इसलिए आप इस शेतर में आए हैं तो आपको समय और अपने पर विस्वास होना जरूरी है थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद दादा आपके ये शब्द जो है नए आर्टिस्ट और अपकमिंग स्टुडेंट्स जो आर्ट फिल्ड में हैं उनके लिए एक माइल स्टोन का काम करता है क्योंकि ये सारी बातचीत वो लोग आपसे डारेक्ट नहीं कर सकते हैं क्यों कई बार ब बहुत महत्पूर्ण होगा और हम लाइव के जरी आपका इस्टुडियो भी कभी विजिट करना चाहेंगे तब तक के लिए हम अनुमती चाहते हैं बहुत बहुत धन्यवाद